Welcome to Infallible Study students. तो Class10 के SST के सिलेबस में भी बहुत कुछ रिड्यूस हो चुका है। सो चलो इसी चीज़ को आज हम अपनी इस वीडियो में देखेंगे। और मैथ और साइंस की बात करें तो मैथ और साइंस का जो डिटेल एनालिसिस है ना, वो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। सो उसको भी ज़रूर देखना ताकि तुम्हें सीबीएसई में बहुत अच्छे मार्क्स आएँ। और आज हम बात करेंगे SST की। तो SST में कुछ चैप्टर्स भी हटा दिए गए हैं और कुछ चैप्टर्स में के लिए कुछ कंडीशंस भी लगाई गई है। सो चलो देखते हैं आज हमारे SST में क्या क्या, कौन कौन से चैप्टर से क्या क्या रिमूव हुआ है। सो लेट्स स्टार्ट. सो अगर चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर देना, और अगर तुम पहले से देखते हो तो लाइक का बटन जरूर क्लिक कर देना। तो चलो सबसे पहले बात कर लेते हैं पॉलिटिकल साइंस की, और जो तुम्हारी बुक है उसका नाम है डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स पार्ट 2। इस चैप्टर में हमारे पास 4 चैप्टर्स को कम्प्लीटली रिमूव कर दिया गया है। अब वो 4 चैप्टर्स कौन-कौन से हैं, जिसमें से जो फर्स्ट चैप्टर है chapter number 3, that is democracy and diversity. इस चैप्टर को देखो तो कम्प्लीटली हटा दिया गया है तुम्हारे सिलेबस से। इसके बाद जो नेक्स्ट चैप्टर है जेंडर, रिलीजन एंड कास्ट, इस चैप्टर को भी कम्प्लीटली तुम्हारे सिलेबस से हटा दिया गया है। अब देखो कंप्लीट चैप्टर हटाने का मतलब है कि ये पूरा का पूरा चैप्टर ही समझ लो अब तुम्हारे इस साल के सिलेबस में, यानी 2020 और 2021 के सिलेबस में ये चैप्टर है ही नहीं। नेक्स्ट चैप्टर की बात करें तो popular struggle and the movement, इस चैप्टर को भी कंप्लीटली हटा दिया गया है, यानी तुम्हारे 3 चैप्टर्स पॉलिटिकल साइंस से हटा दिए गए हैं। और यही नहीं, एक फोर्थ चैप्टर भी है that is challenges to democracy, ये चैप्टर भी कंप्लीटली तुम्हारे सिलेबस से हटा दिया गया है। सो, यहाँ पर हमारे पास टोटल 4 चैप्टर्स हैं जो तुम्हारे सिलेबस से हटा दिए गए हैं। सो, बहुत ही अच्छी चीज़ की गई है ये, ताकि तुम्हारा सिलेबस जो है वो थोड़ा ईजी हो जाएगा, तुम पढ़ाई अच्छे से कर पाओगे, और जो तुम्हें बिल्कुल कम टाइम मिला है ना स्टडी करने का बोर्ड एग्जाम के लिए, उस टाइम पीरियड में भी तुम अच्छा आउटपुट दे सकते हो। सो, इस चीज़ का बेनिफिट ज़रूर उठाना, अच्छे से पढ़ाई करो, अपना सिलेबस बिल्कुल सामने रखो, इसके अकॉर्डिंग पढ़ाई करो और अच्छे अच्छे मार्क्स ले आने की प्रैक्टिस करो। अब बात कर लेते हैं जियोग्राफी की। तो जियोग्राफी में हमारे पास 3 चैप्टर्स हैं। एक फर्स्ट जो हमारे पास है that is forest and wild life, water resource and the mineral and energy resources. So forest and wild life की बात करें तो ये चैप्टर कंप्लीटली, कंप्लीटली हमारे सिलेबस से हटा दिया गया है। मतलब फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ जो चैप्टर नंबर 2 है जियोग्राफी का, और बुक का नाम है कंटेम्प्रेरी इंडिया 2। इस बुक से जो फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ का चैप्टर है वो अब नहीं रहा तुम्हारे सिलेबस में। इसके बाद की बात करते हैं वाटर रिसोर्सेज की। तो वाटर रिसोर्सेज की भी बात करें तो ये चैप्टर भी कंप्लीटली तुम्हारी बुक से हटा दिया गया है, बट एक कंडीशन अप्लाई है, इसमें जो मैप वर्क है ना, मैप वर्क वो अभी भी तुम्हारे बोर्ड एग्जाम में आएगा। सो वाटर एंड रिसोर्सेज जो, सॉरी वाटर रिसोर्सेज का जो चैप्टर है इसके मैप वर्क की प्रैक्टिस तो बहुत अच्छी कर लेना। और मेरे अकॉर्डिंग तो मैप वर्क अगर आएगा भी तो इन्हीं चैप्टर्स से आने के चांसेस अब ज़्यादा हैं, क्योंकि तुमने साइंस के सिलेबस में ऑलरेडी देखा होगा कि जो चैप्टर्स कंप्लीटली हटाए गए हैं उन्हीं चैप्टर्स की प्रैक्टिकल कराए जा रहे हैं। मतलब तुम्हें कहीं ना कहीं उस चैप्टर को पढ़ाया जा रहा है, चाहे उसकी नॉलेज थोड़ी कम ही दी जाए। सो वाइल्ड रिसोर्सेज को इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना फॉर द मैप वर्क। और अगर हम बात करें नेक्स्ट चैप्टर की, that is mineral and energy resources, ये चैप्टर भी कंप्लीटली हटा दिया गया है, बट इसमें से भी तुम्हारा मैप वर्क आएगा। यानी मैप वर्क के बेसिस पे chapter number three and chapter number five that is water resource and the mineral and energy resources, इन दोनों को ही इंपॉर्टेंट कहा गया है। और ये अब हमारे एनसीईआरटी के बुक में तो है, बट हमारे सीबीएसई के सिलेबस में रिटन एग्जाम में नहीं आएगा। और चैप्टर नंबर टू जो फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ था, ये कंप्लीटली हटा दिया गया है। सो ये बात थी ज्योग्राफी की, तुमने पॉलिटिकल साइंस और ज्योग्राफी दोनों को समझ लिया है। सो अब बात कर लेते हैं हिस्ट्री की, और बुक का नाम है India and the contemporary world two. इस चैप्टर में कुछ कैटेगराइजेशन भी किया गया है, तो पहले मैं वो चैप्टर कंप्लीट कर लूँ जो चैप्टर को कंप्लीटली हटा दिया गया है। सो यहाँ पर तुम्हारे पास एक चैप्टर नंबर फाइव था, print culture and the modern world. इस चैप्टर को कंप्लीटली तुम्हारे सिलेबस से हटा दिया गया है। So print culture and the modern world ये छोड़ दो, ये पूरी तरह से कंप्लीटली ना ही मैप वर्क के अकॉर्डिंग आएगा और ना ही सीबीएसई के एग्जाम में आएगा। सो, अब देखते हैं कुछ चैप्टर, चैप्टर नंबर थर्ड और चैप्टर नंबर फोर की बात करते हैं। तो चैप्टर नंबर थर्ड जो तुम्हारे पास है that is making of the global world, and chapter number four क्या है, द एज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन। इन दोनों चैप्टर में से तुम्हारे पास ऑप्शन है, मतलब ये ऑप्शन एग्जैक्टली तुम्हारे पास नहीं है, ये ऑप्शन स्कूल के पास है, वो इन दोनों में से कोई भी चैप्टर को परस्यू कर सकते हैं। बट ये जो चैप्टर्स होंगे ना, ये सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे स्कूल के असेसमेंट में ही आएंगे, मतलब पीरियोडिक टेस्ट वगैरह में आएंगे, बट तुम्हारे बोर्ड एग्जामिनेशन में नहीं आएंगे। सो ये दो चैप्टर्स में, इन दोनों में चैप्टर्स में से ऑप्शन है तुम्हारे पास, और ऑप्शन का मतलब ये है कि दोनों में से तुम्हारे स्कूल में एक ही चैप्टर पढ़ाया जाएगा और एक चैप्टर जो होगा वो तुम्हारे स्कूल के यूटीज़ में, पीरियोडिक टेस्ट में, जो प्री बोर्ड एग्जाम्स हैं उसमें भी आएगा, बट तुम्हारे बोर्ड एग्जामिनेशन में नहीं आएगा। सो इस चीज़ पे भी अच्छा खासा ध्यान देना। And the last one that is economics. Economics से तुम्हारे पास कोई भी चैप्टर रिमूव नहीं किया गया है, मतलब जो इकोनॉमी है उसमें से सारे के सारे जो चैप्टर्स हैं वो सारे चैप्टर्स तुम्हारे बोर्ड एग्जाम में अभी भी आ रहे हैं। तो यहाँ पे हमारे पास इकोनॉम-, इकोनॉमिक्स में टोटल फोर चैप्टर थे। डेवलपमेंट, चलो बात कर लेते हैं इसकी। अ, यहाँ पे हमारे पास फोर चैप्टर थे, that is development. Second chapter हमारे पास क्या था, अ, sectors of Indian economy. Third chapter हमारे पास था money and credit, and the fourth one is globalisation of and the Indian economy.
सो ये फोर चैप्टर्स है और ये फोर के फोर चैप्टर्स कंप्लीटली तुम्हारे सीबीएसई में आ रहे हैं। सो, यहाँ पर हमने चारों सब्जेक्ट्स जो तुम्हारे थे SST में, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस और इकोनॉमिक्स, सब में हमने देख लिया कि कौन कौन से चैप्टर्स आ रहे हैं और कौन कौन से चैप्टर्स नहीं आ रहे हैं। सो, इस चीज़ को बिल्कुल माइंड में क्लियर कर लो कि तुम्हें जो चैप्टर्स आ रहे हैं ना, इसको बहुत अच्छे से पढ़ना है। सो स्टूडेंट्स, ये था हमारा SST का सिलेबस और SST की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छी करना क्योंकि तुम्हें बहुत अच्छा मिला मौका मिला है और बहुत ज़्यादा चैप्टर्स को हटा दिया गया है। सो, जो जो मैंने इस चैप्टर में बताया है कि किस चैप्टर से थ्योरी क्वेश्चन आएंगे, किस चैप्टर से मैप के क्वेश्चन आएंगे और कौन से चैप्टर्स तुम्हारे पीरियोडिक टेस्ट के लिए इंपॉर्टेंट है और कौन से पीरियोडिक टेस्ट में नहीं आएंगे। सो, इस सारी चीज़ों को एक जगह नोट करो, अच्छे से समझ लो और फिर Class10 की प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर लो। और अगर कोई भी प्रॉब्लम आ रही है ना स्टडी से रिलेटेड या किसी भी सब्जेक्ट में, सो कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं उसका पूरा सोल्यूशन दूंगा। So I am Surya Prakash right now signing off, take care, bye bye.